हेलो दोस्तों आज मैं आपके सामने नए वीडियो लाए हूं दोस्तों आज हमारे पात फोर स्टोक एले मल का स्कूटर है तो यह कुछ समय पहले निकला था लॉंच हुआ था काफी चले स्कूटर लेकिन उतना खास रिजल इनका नहीं निकल पाया तो यह जो स्कूटर है कोटर में लगे तो मैंने उनसे क्या हुआ तो सबसे पहले तो वह कह रहे थे कि यह किक जो है मैं बना रहा हूं यह किक जो है यहां पर फर्ज में टक्रा रही थी तो किक तो मैंने बना दिया हलका इसको पीछे खीचे था तो किक अच्छी तरह लगने लग गया लेकिन क्या हुआ तो इन्होंने क्या persecuted था इन्होंने जो यह ca azul को निकाला निकालने के बाद में आप देख रहे है कि यह Green ungen देख रहे हैं यह आपर यहां ब्रहार इंहें अरॉफ जो आप इसा सखो 20 और ऊप्सक्राइब सब्भाव करें इस तानाकर है तो अपिटा लग्यां काफित हो रहा है तो आप देख रहेकिता न कल लिए तो हमने इससमें नहीं रहता है यहां पर इस तरीके से में इस तरीके से इसको लगा देना है तो थोड़ा टाइट हो रहा है यह देख लहा है कि हमारा कपलर अच्छी तरह फिट हो चुका है ठीक है और आप देख रहे हैं कि इस वाली लीड में हमारा करंट आ रहा है तो एक बार हमने चेंबर में देखना है इसको इसमें क्रंट आने लगा लिगना आपको दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि यहां धूप आरीए दूप को वेसे करंट दिखाई प्रमे अच्छी तरह देखा है तो कपलर में आउट ओर था-इन देख्ला गक्रण्ट आने लगा तो डिखाई नहीं दे रही है निल्या प्र्टमक काहिए लेकिन दिंद्नलग्ते बिद्धुर आप गेरा थे प्रिदंगरइन की र Remove कि अब हमने चाहने इस प्लग को अमें फिट थे अब है तो प्लक पाना हमार पाई यह है जाए इसको हम फ्लक हमने कस दिया और इसको लगा देते हैं और यहाँ पर हमने हाउस फाइप खोल लगा है यहां पर हमने आऊश वाइप कर लगा है तो इसमें आलका अथ लगा लेंगे इस तरीके से तरीके से जैसे आपने देखा कि स्कूटर स्टार्ट हो चुका है तो यह हमने हाउस पाइब इस नहीं खोला था कि हाथ की चोक लगने से स्टार्ट जल्दी हो जाता है तो अभी हमने क्या करना है जो यह हाउस पाइब खूला था तो इसको अम फिट कर देते हैं तो ज्यादा कुछ नहीं है यहाँस पाइब बहुत होते हैं तो यह सोट है तो अच्छी तरह बेढ़ जाएगा तो यहाँ पर एक खिलिब भी है तो इस किलिप्यों क्या कनने हमने इस किलिप को इस तरीके से हमने यहां पर लाकर इसको कस देना है इसी तरीके से इस किलिप को कस देते हैं और देखते हैं कि यह जो हमने हाउस फाइप फिट किया है इसके बाद स्टार्ड होती है या नहीं होती है तो यह नट अच्छी तरह कस लेते हैं पुरा टाइट तो जो फोर स्टोक लेमल आए थे यह उतने सक्सेस्पुल नहीं निकले जो पराने चेतक थे और जो पराना लेमल एंड भी था वो ज्यादा बहुत अच्छी तरह सक्सेस्पुल था तो अभी देखता हूं कि स्टार्ट ये और ये नहीं हो लुत में पर तो जो señora में प्रोब्लम थी वह प्रोबम धूर हो चुकी है और हमने जो स्टार्ट है है था हावस पाइप फिट करने के बाद भी हमारा जो स्कूटर रे स्टार्ट हो चुका है तो आप विसेस इन चीजों का में जेसे कवे यह धियान दें जैसे आप यह द荃 कौलते हैं यह यह बादा कौलते हैं तो वाँ आप अच्छी तरह खोलें और ख्याल रखें कि हमने खोला कैसा है और फिट करना कैसा है तो मैं छोटे-छोटे वीडियो हमेसा बनाते रहता हूं अगर वीडियो फसंद आता है तो लाइक शेयर जुरू करें और केमेंट करके जुरू बताएं तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो